दोस्तों, भारत सरकार ने विभिन्न राज्यों के सहयोग से बच्चों और गर्भवती महिलाओं को कुपोषण से बचाने के लिए आंगनबाड़ी योजना का निर्माण किया है। आंगनबाड़ी की शुरुआत बाल विकास सेवा कार्यक्रम के अंतर्गत केंद्र सरकार ने सन उन्नीस सौ पिचासी में की थी। दोस्तों, एक आंगनबाड़ी केंद्र में तीन वर्ष तक के बच्चों की मां और उनके तीन से छह वर्ष के बच्चों की नियमित रूप से स्वास्थ्य की जाँच, टीकाकरण, सफाई और स्वास्थ्य की जानकारी और स्कूल पूर्व की बुनियादी शिक्षा प्रदान की जाती है। आज हम आपको इस वीडियो में आंगनबाड़ी में नौकरी की योग्यता, चयन प्रक्रिया और इनमें बम्पर भर्तियां कब आएंगी के विषय में विस्तार से जानकारी देने जा रहे हैं। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को आखिरी तक जरूर देखें और इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दबाना ना भूलें ताकि आपको हर नौकरी से जुड़ी जानकारी सबसे पहले मिल सके। दोस्तों, आंगनबाड़ी केंद्र वह स्थान जहां महिलाएं एवं बच्चे अपने घर जैसा वातावरण प्राप्त करते हैं। इसके साथ ही उन्हें वहां स्वास्थ्य, प्रारंभिक शिक्षा एवं पोषण प्रदान किया जाता है। इसी आंगनबाड़ी केंद्र का संचालन आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं द्वारा किया जाता है और इस कार्य में सहायता हेतु सहायिकाओं का भी चयन किया जाता है। दोस्तों, आपको बता दें कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ता के लिए हाई स्कूल यानी दसवीं और सहायिका पद के लिए आठवीं की परीक्षा उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। आंगनबाड़ी में नौकरी के लिए उम्मीदवार का चयन व्यक्तिगत साक्षात्कार और मेरिट लिस्ट के आधार पर किया जाता है, लेकिन इस भर्ती प्रक्रिया में कुछ कुछ और भी मानदंड है जिसकी वजह से उम्मीदवार को चयन करते समय प्राथमिकता दी जाती है। जैसे कि यदि अभ्यर्थी को नर्सरी अध्यापिका, बाल सेविका, आशा वर्कर, अनाथ आश्रम, बालिका आश्रम में रहने वाले, तलाकशुदा व सिंगल महिला जो सात साल से अपने पति से अलग रहती हो या चालीस प्रतिशत या इससे अधिक विकलांग है, या फिर अभ्यर्थी अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग से संबंधित है। दोस्तों, हर एक आंगनवाड़ी केंद्र का समय समय पर सुपरवाइजर द्वारा निरीक्षण किया जाता है और एक सुपरवाइजर के अधीन आंगनबाड़ी कार्यकर्ती, आंगनबाड़ी सहायिका आती है। प्रत्येक सुपरवाइजर के अधीन बीस से चालीस आंगनबाड़ी केंद्र होते हैं और वे प्रत्येक केंद्र पर जाकर योजना को संचालित करवाते हैं और साथ ही आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों का मार्गदर्शन भी करते हैं। आंगनबाड़ी सुपरवाइजर पद के लिए उम्मीदवार का बारहवीं की परीक्षा पास होना अनिवार्य है। दोस्तों, तो जो अगर आप इस आंगनवाड़ी नौकरी में रुचि रखते हैं तो जल्द ही आपके लिए खुशखबरी आ सकती है, क्योंकि जल्द ही department of women and child development विभाग विभिन्न जिलों की आंगनवाड़ियों में लगभग इकतालीस हजार पदों पर बम्पर भर्ती निकालने जा रहा है। समाचार सूत्रों के अनुसार आंगनवाड़ी भर्ती प्रक्रिया अगले महीने के आखिरी तक शुरू कर दी जाएगी। इसके लिए विभाग सभी राज्यों से आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं के रिक्त पदों की सूची तैयार कर रहा है और सब कुछ सही रहा तो जल्द ही विभिन्न राज्यों के बाल विकास विभाग द्वारा इसके लिए आधिकारिक नोटिफिकेशन भी जारी कर दिए जाएंगे। दोस्तों, जैसे किसी भी राज्य के लिए आंगनवाड़ी भर्ती निकलेगी, हम आपको अपने चैनल पर वीडियो के माध्यम से और अपने टेलीग्राम अकाउंट पर सबसे पहले बता देंगे, इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दबाना ना भूलें। दोस्तों, जो अगर आपको इस नौकरी से जुड़ी कोई और जानकारी प्राप्त करनी हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके भी पूछ सकते हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।